बर या बड़, बनियान पेड़ भारतीय उपमहाद्वीप के विभिन्न हिस्सों में पाए जाने वाले एक पेड़ का नाम है। आपने भी इसको कई बार देखा होगा। ये पेड़ वैज्ञानिक रूप से फीकस बेंगालेनेसिस के नाम से जाना जाता है और इसका वैज्ञानिक नाम फीकस गैरिका है। यदि आपने इसको देखा होगा तो आपको पता चलेगा कि यह काफ़ी बड़े आकार का होता है और इसकी शाखाएँ काफ़ी अधिक लंबी होती हैं और जमीन तक इसकी दाढ़ी अड़ जाती है। कुल मिलाकर यह काफ़ी बड़ा पेड़ होता है। बड़ की सबसे बड़ी खास बात ये होती है कि इसकी शाखाओं से जड़ बनती है और जब ये शाखाएँ जमीन पर चिपक जाती हैं तो फिर एक नए पेड़ का निर्माण होता है। इसके कारण बर को कायम कल्पवृक्ष के रूप में जाना जाता है, जिसका अर्थ होता है कि यह अनंतकाल तक बढ़ता रहता है। नंबर वन, बड़ का पेड़ घर में लगाना चाहिए या नहीं? दोस्तों, बहुत से लोगों का सवाल होता है कि क्या हम बड़ को अपने घर में लगा सकते हैं, तो आपको बता दें कि बड़ को आपको अपने घर में नहीं लगाना चाहिए। यदि आप बड़ को अपने घर में लगाते हैं तो यह अशुभ माना जाता है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। इसलिए बेहतर यही होगा कि आप बड़ के पेड़ को अपने घर में ना लगाएं। बड़ का पेड़ घर में क्यों नहीं लगाना चाहिए, इसके नुकसान के बारे में भी जान लेते हैं। नंबर टू, निर्जनता लाता है बड़ का पेड़। दोस्तों, यदि आप घर में बड़ के पेड़ को लगाते हैं तो यह अच्छा नहीं माना जाता है। इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि यह निर्जनता लाने का काम करता है, क्योंकि अक्सर आपने देखा होगा कि बड़ का पेड़ निर्जन और सुनसान इलाकों के अंदर होता है। और जैसा कि आपको पता ही है कि हम अपने घर में ऐसा कोई पौधा नहीं लगा सकते हैं जो कि निर्जनता लेकर आता है या सुनसानपन लेकर आता है। आपको बता दें कि घर के अंदर शमशान जैसा सन्नाटा होना अच्छा नहीं माना जाता है। इसकी वजह से घर में बरगद का पेड़ नहीं लगाया जाता है। नंबर थ्री, नकारात्मक ऊर्जा का वास। दोस्तों, यदि हम घर में बड़ के नुकसान के बारे में बात करें तो ये भी माना जाता है कि बड़ के ऊपर बुरी ऊर्जा वास कर सकती हैं। बहुत से लोग कह सकते हैं कि अच्छी ऊर्जा भी हो सकती है, लेकिन ये काफ़ी कम होता है। हजारों सालों उम्र होने की वजह से इस तरह के पेड़ को कोई ना कोई बुरी ऊर्जा अपना घर बना लेती है। इसकी वजह से भी बड़ को अपने घर में नहीं लगाया जाता है। नंबर फोर, बड़ा पेड़ घर में भय का वातावरण पैदा करता है। आपको पता ही है कि बड़ कितना बड़ा होता है और इसकी जटाएं तो जमीन के अंदर तक चली जाती हैं। अब यदि आप रात में इस तरह के पेड़ को देखते हैं तो इसकी वजह से आपके मन में भय का निर्माण होता है। और आपको पता ही है कि घर के अंदर ऐसी किसी वस्तु या फिर पेड़ को रखना जो कि भय पैदा करता है, कभी भी शुभ नहीं माना जाता है। इसकी वजह से भी घर में बड़ का पेड़ नहीं लगाया जाता है।
नंबर फाइव, घर से लक्ष्मी चली जाती है। दोस्तों, यह माना जाता है कि जिस घर के अंदर बरगद का पेड़ होता है, उस घर में कभी भी लक्ष्मी का निवास नहीं होता है। और हम सभी यही तो चाहते हैं कि हमारे घरों में लक्ष्मी का निवास रहे। इसके लिए घर में बरगद का पेड़ नहीं लगाया जाता है। आप इस बात को समझ सकते हैं। इसलिए यदि आप अपने घर में माता लक्ष्मी को स्थान देते हैं, तभी तो आपके घर के अंदर पैसा आएगा। और बिना पैसों के घर का हाल क्या होता है, इसके बारे में आपको बताने की जरूरत नहीं है। माना जाता है कि घर के अंदर बरगद का पेड़ लगाने से अलक्ष्मी का वास होता है। नंबर सिक्स, संतान पक्ष को कष्ट होना। दोस्तों, यदि कोई अपने घर में बरगद का पेड़ लगाता है तो यह इसलिए भी अशुभ माना जाता है कि इसकी वजह से संतान को कष्ट होता है। और यदि आप भी अपनी संतान को कष्ट नहीं देना चाहते हैं तो फिर आपको अपने घर में बरगद का पेड़ नहीं लगाना चाहिए। आप इस बात को समझ सकते हैं। और यदि आपने गलती से अपने घर में बरगद का पेड़ लगा दिया है तो अब अभी उसको उखाड़ कर किसी दूसरे स्थान पर लगाकर आ सकते हैं। ऐसे ही उसको उखाड़ कर फेंकना अच्छा नहीं माना जाता है। नंबर सेवन, बड़ का पेड़ घर में दरार पैदा करता है। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि यदि घर के अंदर बड़ का पेड़ उग जाता है तो इसकी वजह से घर में दरार पैदा होती है। मतलब ये है कि घर के जो सदस्य होते हैं वे आपस में झगड़ने लग जाते हैं। तो यदि आप नहीं चाहते हैं कि आपके घर के सदस्य आपस में झगड़ें तो फिर आपको अपने घर के अंदर बड़ का पेड़ नहीं लगाना चाहिए। आप इस बात को समझ सकते हैं। नंबर एट, बिजनेस में नुकसान होता है। यदि घर के अंदर आप बरगद का पेड़ लगाते हैं तो इसका एक बड़ा नुकसान ये भी होता है कि यह आपके बिजनेस के अंदर नुकसान करने का काम करता है। यदि आप कोई बिजनेस कर रहे हैं तो फिर आपको घर के अंदर बरगद का पेड़ नहीं लगाना चाहिए। यह आपके लिए सही नहीं होगा। और यदि पहले से ही है तो फिर आपको इसके लिए कुछ उपाय करने चाहिए, क्योंकि बरगद को काटना भी तो अशुभ माना जाता है। नंबर नाइन, नौकरी में बाधा पैदा होती है। माना जाता है कि यदि घर के अंदर बरगद का पेड़ होता है तो इसकी वजह से नौकरी के अंदर बाधा पैदा होती है। यदि आप नहीं चाहते हैं कि आपके घर के अंदर नौकरी में बाधा हो तो फिर आपको अपने घर के अंदर बरगद का पेड़ नहीं लगाना चाहिए। आप इस बात को समझ सकते हैं। वैसे भी आपको पता ही है कि आजकल नौकरी मिलना कितना अधिक कठिन होता जा रहा है। इसलिए कोई भी ऐसा उपाय आपको नहीं करना चाहिए जो कि आपकी नौकरी के अंदर बाधा पैदा करने में सक्षम हो जाए। नंबर टेन, ये घर में तनाव पैदा करता है। बरगद का पेड़ यदि आप अपने घर में लागते हैं तो यह माना जाता है कि यह घर के सदस्यों के दिमाग के अंदर किसी ना किसी बात को लेकर तनाव पैदा करता है।
आप इस बात को समझ सकते हैं। तो इसलिए भी बरगद के पेड़ को घर के अंदर नहीं रखा जाता है, ये घर में रखना अच्छा नहीं होता है। नंबर इलेवन, आपके घर की खुशियाँ नष्ट हो जाएगी। यदि आपके घर के अंदर बरगद का पेड़ होता है तो यह आपके घर की खुशियों को नष्ट कर देगा, तो इसलिए भी घर के अंदर बरगद का पेड़ नहीं लगाया जाता है। वैसे भी आजकल खुशी मिलती नहीं है, तो कौन अपनी खुशियों को नष्ट करना चाहेगा। तो यदि आप अपने घर के अंदर बरगद का पेड़ लगाने के बारे में सोच रहे हैं तो इस बात का ध्यान आपको रखना चाहिए। नंबर ट्वेल्व, बड़ या बरगद का पेड़ आपके घर को नुकसान पहुंचा सकता है। दोस्तों, आपको इसके बारे में पता होना चाहिए कि यदि आप घर पर बरगद का पेड़ लगा रहे हैं तो फिर इसकी वजह से इमारत को नुकसान हो सकता है, क्योंकि बरगद का पेड़ काफ़ी अधिक विशाल होता है और इसकी गहरी जड़ें आपके घर की इमारत को नुकसान पहुंचा सकती हैं। इसलिए भी घर के अंदर बरगद का पेड़ लगाना अच्छा नहीं होता है।